Good morning dear students. Fungi हम पढ़ रहे थे। Today we'll deal with Peziza, एक नई फंजाई जिसको Cup Fungi भी कहा जाता है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। ये जो Peziza है इसका ऑर्डर है पेजाइजेल्स और फैमिली है पेजाइजेसी। ज़्यादातर जो इस पेजाइजेसी के मेंबर्स हैं ये सेप्रोफाइट्स हैं, मृतोपजीवी, डेड मटेरियल से अपना ऑर्गेनिक फूड मटेरियल डेड से लेते हैं। और डिकेइंग वुड जो होता है, बार्क है या सॉइल जो बहुत रिच है, ऐसे ऐसों पे ये ग्रो करता है, उनसे ये फूड मटेरियल एब्जॉर्ब करता है। ये ज़्यादातर, इसके अलावा कुछ जो स्पीशीज़ हैं इसकी वो कोप्रोफाइलस फंजाई हैं। कोप्रोफाइलस फंजाई वो फंजाई होती है जो कि हॉर्स डंग पे या डंग से अपना फूड मटेरियल एब्जॉर्ब करती है। तो इसके कुछ, इसी में कुछ स्पीशीज़ पेजाइजेसी में डंग फंज, डंग वाली भी हैं जो डंग पे ग्रो होती है, कोप्रोफाइलस फंजाई कहलाती है। एग्जाम्पल उसका अगर हम लेना चाहें तो कोप्रोबिया उसका एग्जाम्पल है। इस फंजाई में कोनिडियल स्टेज एब्सेंट होती है, कुछ एक्सेप्शन है और वो एक्सेप्शन में एक तो Peziza रिपेंडा आता है और Peziza वेसिकुलोसा आता है। अ, अ, बाकी जो स्पीशीज़ इन दोनों में पाया जाता है कोनिडिया, बाकियों में जो कोनिडिया है कोनिडियल स्टेज वो एब्सेंट होती है। फ्रूटिंग बॉडी जो होती है वो एस्कोकार्प कहलाती है, वो कप शेप्ड होती है या डिस्क शेप्ड होती है और एपोथीशियम कप शेप्ड या डिस्क शेप्ड एपोथीशियम होता है। और ये एस्कोस्पोर्स जो इसके होते हैं वो एक न्यूक्लियस, सिंगल न्यूक्लियस होता है, यूनिन्यूक्लिएट कहलाते हैं। यूजुअली ट्रांसपेरेंट होते हैं, हाइलाइन होते हैं और एस्कस के अंदर एक सिंगल रो में अरेंज्ड होते हैं। ये एस्कस एक लिड के द्वारा बाहर खुलता है। ये इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं पेजाइजेसी फैमिली के। Peziza जो उसकी, जिसकी हम Cup Fungi जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसकी सिस्टमेटिक पोजीशन की अगर हम बात करें तो kingdom Mycota, division Eumycota, sub division Ascomycotina, class Discomycetes, order Pezizales और फैमिली पेजाइजेसी। करीब करीब Peziza की 100 स्पीशीज़ हैं जो ज़्यादातर सेप्रोफाइट्स हैं। ज़्यादातर जो ग्रो कहाँ करती हैं, लॉग्स के ऊपर, वुड जो ट्रीज़ के बार्क है उसके ऊपर, लकड़ी का ढेर अगर है उसके ऊपर, या बहुत रिच सॉइल है जिसमें ह्यूमस बहुत सारी पाई जाती है उसके ऊपर, एक्सेट्रा, ऐसी जगह पे पाई जाती है। कुछ ऐसी भी होती हैं जो जले हुए वुड के ऊपर भी पाई जा सकती हैं और कुछ स्पीशीज़ ऐसी होती हैं जो जो डंग के ऊपर पाई जाती हैं, कोप्रोफाइलस कहलाती हैं। इंडिया में इसकी <clears throat> करीब 25 स्पीशीज़ हैं, जिसमें ज़्यादातर जो कॉमन स्पीशीज़ हैं वो कॉमन स्पीशीज़ जो हैं वो इसकी Peziza की एक तो वेसिकुलोसा स्पीशीज़ है, Peziza की इकाइनोस्पोरा स्पीशीज़ है, पेज, इसी की Peziza की पस्ट्यूलेटा स्पीशीज़ है, तो और एक कैटाइनस स्पीशीज़ है, Peziza की कैटाइनस स्पीशीज़ है। तो ये स्पीशीज़ जो इसकी ज़्यादातर बहुत कॉमन स्पीशीज़ Peziza की है। अब इसका लेते हैं हम वेजिटेटिव स्ट्रक्चर। Peziza जो है ये माइसीलियम इसका जो होता है पेरेनियल होता है, हमेशा अवेलेबल होता है और वेल डेवलप्ड होता है, प्रोफ्यूजली ब्रांच होता है, उसमें ब्रांचिंग पाई जाती है, सेप्टेशन उसके अंदर होता है माइसीलियम में, और एक सेप्टा के अंदर एक न्यूक्लियस पाया जाता है, यूनिन्यूक्लिएट सेल्स। ये जो हाइफा है ये सारा जो सबस्ट्रेटम जो भी आधार होता है वहाँ पे ये पूरे में फैला हुआ होता है और उस जहाँ पे फैला हुआ होता है जो डेड जो सबस्ट्रेटम होता है उस सबस्ट्रेटम से ही अपना फूड मटेरियल एब्जॉर्ब करता जाता है। और जो फ्रूटिंग बॉडी है वो एपोथीशिया है। एपोथीशिया ये ऊपर की तरफ डेवलप करती है और माइसीलियम और वो सब सबस्ट्रेटम के अंदर घुसा हुआ वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर पूरा उसमें फैला हुआ होता है। अब हम लेते हैं इसका रिप्रोडक्शन कि इसमें रिप्रोडक्शन किस तरीके से होता है। रिप्रोडक्शन से पहले हम इसका एक बार डायग्राम देख लेते हैं कि इसका डायग्राम किस तरीके से होता है। ये जो मैं Peziza का तुमको बता रही थी ये एपोथीशिया है। इसकी fruiting body cup shaped structure जो बाहर नज़र आता है, अंदर हमें नीचे इसके आ, मिट्टी है या लकड़ी है, उसके अंदर इसका वेजिटेटिव तंतुनुमा माइसीलियम पूरे में फैला हुआ है। जब रिप्रोडक्शन होगा, फ्रूटिंग बॉडी, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है तो फ्रूटिंग बॉडी बनेगी और ये फ्रूटिंग बॉडी कप शेप में बाहर नजर आ रही है। ये स्ट्रक्चर्स का दिख रहा है। और ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एस्कस का फॉर्मेशन है, इस पर एस्कोस्पोर्स में एस्कस का फॉर्मेशन है, ये एस्कोस्पोर्स में एस्कस का फॉर्मेशन है। तो ये इसका एक हमको थोड़ा सा आइडिया लगे कि Peziza दिखता कैसा है। ये Peziza है और ये इसके एपोथीशिया हैं। इसे ये कप शेप होता है इसलिए इसको Cup Fungi कहते हैं। अब हम लेते हैं इसका रिप्रोडक्शन। Peziza ज़्यादातर इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आता होता है, लेकिन कुछ स्पीशीज़ में इसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी पाया जाता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ज़्यादातर स्पीशीज़ में इसके एब्सेंट होता है, कुछ स्पीशीज़ में पाया जाता है। उन स्पीशीज़ में मैंने पहले भी बताया वेसिकुलोसा स्पीशीज़ इसकी है और रिपेंडा स्पीशीज़ इसकी बहुत कॉमन है जिसके अंदर ये पाया जाता है। इसमें कोनिडिया बनते हैं और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इसमें कुछ के अंदर क्लेमाइडो स्पोर्स का फॉर्मेशन भी होता है। Chlamydospores are thick walled spores जो इसके अंदर बनते हैं। तो जो कोनिडियल स्टेज है वो conidial stage is restricted only to some genera और उस सम जेनरा में आ रहा है vesiculosa species of Peziza and repanda species of Peziza. उसके अलावा भी और स्पीशीज़ एक दो हैं, लेकिन ये कॉमन स्पीशीज़ हैं जिसके अंदर इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिन स्पीशीज़ में पाया जाता है उन स्पीशीज़ में अगर कोनिडिया का फॉर्मेशन होता है तो कोनिडिया के फॉर्मेशन के टाइम पे जो हाइफा है वो ऊपर की तरफ ग्रो कर रहे हैं। वैसे तो जो भी लॉग है या सॉइल है उसमें सारे में नीचे की तरफ आधार पे फैले हुए हैं, लेकिन उसके राइट एंगल्स पे उनकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, अपवर्ड्स उनकी ग्रोथ हो जाती है स्टार्ट, उसको हम कहते हैं कोनिडियोफोर। ये जो कोनिडियोफोर्स हैं they are long cylindrical erect and septate structures. लंबे लंबे होते हैं, पतले पतले होते हैं, इरेक्ट होते हैं, ऊपर की तरफ हैं और सेप्टेट होते हैं, सेप्टा फॉर्मेशन उसके अंदर होता है। और इस कोनिडियोफोर का जो टिप वाला पोर्शन है वो स्वेलिंग उसके अंदर हो जाती है और वेसाइकल जैसी बन जाती है, और वो वेसाइकल जैसा स्ट्रक्चर नीचे वाले स्ट्रक्चर से सेप्टा फॉर्मेशन से सेग्रीगेट हो जाता है। तो ये जो हाईलाइन लाइट कलर्ड स्ट्रक्चर है ये इलिप्टिकल होता है और थिन वॉल्ड स्ट्रक्चर होता है जो कि सेग्रीगेट हो जाता है, तब हम इसको क्लियर कट कोनिडियोफोर पे कोनिडिया का फॉर्मेशन कह, कहते हैं। और ये कोनिडिया जो है ये जब वहाँ से सेपरेट हो जाते हैं तो ये डिस्पर्स होकर के सूटेबल मीडिया इनको जैसे ही मिलता है उस सूटेबल मीडिया के ऊपर जर्मिनेट हो जाते हैं और जर्मिनेट होकर के नया माइसीलियम फॉर्म करते हैं। तो ये तो हुआ इसका कोनिडिया का फॉर्मेशन जो कि it is restricted to only some species of Peziza. ऐसे ही क्लेमाइडोस्पोर्स का फॉर्मेशन भी इसमें होता है और chlamydospores are those spores which are thick walled. तो थिक वॉल्ड स्पोर्स होते हैं, रेस्टिंग सेल्स होती हैं थिक वॉल्ड, जो कि माइसीलियम में इंटरकैलरी जो पोजीशंस होती हैं वहाँ पे पाई जाती है। तो सेप्टा फॉर्मेशन है, सेल्स का फॉर्मेशन है, तो किसी कारण से अगर थोड़ी सी अनफेवरेबल कंडीशन है तो वो सेप्टा फॉर्मेशन की वजह से वो जो सेल्स हैं वो थिक वॉल्ड हो जाती है और वो जो रेस्टिंग सेल का काम करती हैं जिसको हम क्लेमाइडोस्पोर्स कहते हैं। ये सिंगली भी फॉर्म हो सकती है या माइसीलियम में चेन के फॉर्म में भी फॉर्म हो सकती है, और फेवरेबल जैसे ही कंडीशन आएगी तो ये जर्मिनेट होकर के जर्म ट्यूब बनाएगी और जर्म ट्यूब बना करके ग्रो करके माइसीलिया बना देगी। तो इस तरीके से इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और asexual reproduction is restricted only to some species. और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दो तरीके से हो सकता है, कोनिडिया फॉर्मेशन होगा या क्लेमाइडोस्पोर्स का फॉर्मेशन होगा। तो इस तरीके से इसमें रिप्रोडक्शन का एक पार्ट होता है। अब दूसरा रिप्रोडक्शन का जो पार्ट है वो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे। Till then bye bye.